तो मेरा स्ट्रॉन्ग पॉइंट डेक है, ठीक है। नेविगेशन भी to some extent is my good strong point you can say. Loading discharging में सब कुछ कर सकता हूँ, बट जहाँ पेपर वर्क की बात आएगी, I have never touched it यार, तो वो थोड़ा प्रॉब्लम होगा। और वही चीज़ पे थोड़ा जाके ना मैं स्लो पड़ जाऊँगा, मुझे पता है, और मुझे सीखने में थोड़ा टाइम लगेगा, बट आई अश्योर यू ये चीज़ें इतनी भी रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। जहाज़ पे ना ये बिल आते हैं, पर्चे आते हैं, वही फॉर्म भरने रहते हैं, वही वही एक ही चीज़ें चल रही होती हैं, ठीक है। सो हेलो गाइज, और अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो मैं आपको बता दूं, मैं हूं Navik Rudra, और जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में पढ़ ही लिया है, और अगर नहीं पढ़ा है तो मैं बता दूं, आज की वीडियो हम लोगों ने एक पोलिंग कराई थी और उसमें जो पोलिंग में निकला है कि भाई ओरल्स के बाद कैसे एग्ज़ाम्स ख़त्म हो गए, रिटर्न्स हो गए, ओरल्स हो गए, सारे ख़त्म होने के बाद प्रोसीजर क्या है एक क्रू के लिए स्पेशली। जैसा कि मैं हूँ, अगर आप लोग मुझे फॉलो कर रहे हो तो आपको पता ही होगा मैं ए बी था और काफ़ी सालों तक था, और मुझे मेरे ही ऑफिसर्स ने जो मेरे शिप्स पे थे, पिछले जहाज़ पे स्पेशली कुछ ज़्यादा ही स्ट्रक किया मुझे कि उन्होंने मुझे प्रोत्साहित किया, बोला कि नहीं जाओ कुंदन, और why you wasting your life. And then I realised कि हाँ भाई काम करना है। मेरी बहुत सारी वीडियोस देख के काफ़ी सारे ऑफिसर्स और क्रू और ऐसे लोग मुझे अप्रोच करते हैं and they think I am already an officer. तो ऐसी बात नहीं है भाई, ठीक है, हम जो हैं आई एक्सेप्ट इट, और जब कल हम कुछ बन जाएंगे तो वो भी हम वैसे ही करेंगे। We will try to be the best, if not <laughs> थोड़ा सा नीचे, ठीक है। तो बेस्ट ऑफ द बेस्ट काम करना चाहिए। जिस रैंक पे भी आप रहो उस रैंक को ऐसा करो कि भाई लोग कहेंगे हाँ भाई वो वन मैन आर्मी है, ठीक है। सो, जैसा कि आप लोगों ने टॉपिक में पढ़ लिया है, अगेन मैं फिर से बता दूं अब मेरा प्रोसीजर क्या रहेगा, ठीक है। ओरल की बात की कहानी मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। ओरल से पहले की कहानी के लिए मैंने ऑलरेडी वीडियोस बनाई हैं, क्या खर्चे होते हैं, कैसे होते हैं, वो जाओ आप देखो, सारा खर्चा मैंने जुड़वा रखा उसमें कि मेरा कितना पैसा लग गया था, ठीक है। तो ये सारा ही इन्फॉर्मेशन वहाँ पे है और आप देख सकते हो। फिलहाल मैं प्रोसीड करता हूँ इसके साथ कि ओरल जब ख़त्म हो जाए, रिटर्न जब ख़त्म हो जाए तो क्या करना है। मिलते हैं इस इंट्रो के बाद।
So welcome back guys. और जैसा कि आप लोग जानते होंगे, अगर नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं, मैं साउथ शील्ड मरीन कॉलेज जो है ना, साउथ शील्ड में <laughs> uk से, वहाँ से मैंने अपना लाइसेंस लिया हुआ है। अभी जब मैंने साउथ शील्ड से अपने एग्ज़ाम्स क्लियर कर लिए थे, उसके बाद मैंने ओरल के लिए वहाँ एक बार अप्लाई किया। और आपको पता होना चाहिए कि ओरल अब कम्प्लीटली ऑनलाइन है, ठीक है। सेकेंड मेट्स के लिए, चीफ मेट्स के लिए और मास्टर्स के लिए, सबके लिए ऑनलाइन है एग्ज़ाम, ठीक है। क्रिस बेट्स नाम के एक प्रिंसिपल हैं जो ओरल्स कंडक्ट कराते हैं। Principal in the sense he is the head of department and he is from South Shield. तो वो हमारे यहाँ उनका ना छोटा मोटा वो सेमिनार टाइप का होता रहता है, आते रहते हैं, बातें करते रहते हैं, बताते रहते हैं कि नई चीज़ें क्या हो रही हैं, लड़के कहाँ उनमें कमी आ रही है, what M C A is focusing on new, you know. आप ऐसा नहीं सोच सकते कि भाई पहले तो ऐसा था अब ऐसा है। पहले तो ओरल फेस टू फेस होता था, अब ओरल में जब फेस टू फेस होता था ना तो बुक्स होते थे, फिजिकली बुक्स वो बोलते थे, उसमें से ये डेटा निकाल के दिखाओ। अब अब जब ऑनलाइन हो रहा है तो ये सब नहीं आप कर सकते ना, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बदल गया है, ठीक है। तो ओरल्स कैसे कंडक्ट होते हैं मैं फिर इस वीडियो में उतना नहीं डिस्कस करूंगा। ओरल कम्प्लीटली चेंज हो चुका है ऑनलाइन, और इसके लिए अगर आपको चाहिए तो ओरल, स्पेशली ओरल एग्जाम्स में मुझे क्या पूछा और कैसे किया, उस पर एक सेपरेट वीडियो बनानी पड़ेगी, बड़ी लंबी कहानी है, ठीक है। आ, तो चलिए अब मैं आपको प्रोसेस के बारे में बताता हूँ कि देखो एग्ज़ाम जब क्लियर हो जाएगा ना तो आपको सारे डॉक्यूमेंट्स, सारे डॉक्यूमेंट्स कैसे, आपने कौन कौन से एग्ज़ाम क्लियर किए हैं uk से, ये बात आपको याद रखना है। आपने uk से सिर्फ और सिर्फ अपनी सीओसी के लिए रिटन एग्जाम्स और ओरल एग्जाम्स क्लियर किए हैं, ठीक है। और अगर आपके कॉलेज में एडवांस कोर्सेज कराए जाते हैं तो वो एडवांस कोर्सेज। अब ये एडवांस कोर्सेज कौन से हैं भाई? एस टी सी डब्ल्यू किया है ना भाई, अगर तुम क्रू में सेल कर रहे हो तो पता ही होगा एस टी सी डब्ल्यू के चार आजकल कंपलसरी कोर्सेज है ना, ये चारों कोर्स आपके होने चाहिए। क्या है? P S T, P S S R, E F A और ये एक सिक्योरिटी वाला जो कोर्स है, ठीक है। और fire fighting, oh my god, पांच <laughs> तो हम भूल जाते हैं, ठीक है, भूलना कोई बड़ी बात नहीं है।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा।
अब इसमें क्या है कि यही सारे कोर्सेज के एडवांस कोर्सेज होते हैं। तो ये आप एडवांस कोर्सेज देखो, बीपी मरीन से मैं करके आया और सडनली प्राइसेस बढ़ गए। इन सब के साथ और भी एडवांस कोर्सेज होते हैं कि जैसे अगर आप टैंकर पे जाना चाहते हो तो टैंकर का कोर्स करना पड़ेगा, उसकी एंडोर्समेंट लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो वो सारे एडिशनल हैं। What you really need need for a bulk carrier, you know, जहाँ पे मिनिमम, बेयर मिनिमम चीज़ें चाहिए, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। टैंकर की बात आप छोड़ दो, वो एक्स्ट्रा है, ठीक है। तो ये सारे होने के बाद एक चीज़ भूल नहीं सकते, वो होता है G O C that is G M D S S करना पड़ता है आपको, ठीक है। तो जी एम डी एस एस और ये पांच जो आपके कोर्सेज हैं जो सारे रिक्वायर्ड हैं, ये सारे जमा करके सारी पोटली बना के साथ में ये जो आपने uk से कोर्सेज किए हैं, ठीक है ना, ये सारे कोर्सेज, सारे डॉक्यूमेंट्स। अब ये आप बोलोगे कि यार ये तो बड़ा हेडेक है यार, इतना डॉक्यूमेंट कुछ छूट गया तो, कुछ ये हो गया तो, भाई एक लिस्ट आती है, ठीक है। देखो ऐसा टाइप का कुछ एक लिस्ट आता है आपके स्क्रीन पे अभी जो दिख रहा है, तो ऐसा एक लिस्ट रहेगा, उसमें सेट होंगे, सेट वन में क्या चाहिए, सेट टू में क्या चाहिए, सेट थ्री में क्या चाहिए, ठीक है। वो सारा आप सेट बना लोगे, वो सेट बना के आप भेज दोगे एमसीए को, ठीक है। हालांकि मुंबई में ढाई से ढाई हज़ार के आसपास लगता है इसको भेजने का कुरियर चार्जेस। आ, मेरे कुछ दोस्त दिल्ली से भेजे, उनको तीन हज़ार पड़ा, और हम अब आगे पाँच हज़ार हमको लगा है आसाम से। और आसाम से ना एक्चुअली में भेजने में बहुत टाइम लगता है, मतलब चीज़ें यहाँ से कलकत्ता जाएंगी, कलकत्ता से I don't know maybe Mumbai जाएंगी, and then from Mumbai they will send it. And yes, हमेशा डी एच एल यूज़ किया करो, ठीक है। अब आपको लग रहा होगा कि यार ये तो कुछ भैया थोड़ा थोड़ा इसमें मिर्च मसाला और बता दो ना, क्या खर्चा होता है, कितना ये होता है। तो ये खर्चा वाला वीडियो नहीं है, खर्चा वाला चीज़ मैं ऑलरेडी एक वीडियो में अच्छे से बता चुका हूँ, तो उस वीडियो को जाके देखो। इस वीडियो में एक खर्चा मैंने आपको बता दिया कि कुरियर चार्जेस लगेंगे। आते समय कुरियर चार्ज जो होता है वो बहुत बार आपको देना पड़ता है, बट ये जो फर्स्ट टाइम आप अप्लाई कर रहे हो ना वो uk से फ्री में आएगा, ठीक है, you don't have to pay. अब देखो मैं यहाँ पे मैंने जी अपना टैंकर एंडोर्समेंट के लिए मैंने एडिशनल पैसे दिए हुए हैं 146 पाउंड, ठीक है, टू बी प्रिसाइज फॉर दो, दो एंडोर्समेंट के लिए, ठीक है। ये दोनों एंडोर्समेंट हो जाएंगे मेरे, जी एम डी एस एस का फ्री है, ठीक है। ये होने के बाद अब सी ओ सी मेरे पास आ जाएगी, ये कार्ड की तरह होता है कुछ इस तरह का, ठीक है। अब ये समझो कि भाई जी एम डी एस एस का काम हो गया, हमारी एंडोर्समेंट हो गया, सी ओ सी आ गई, अब क्या करें? सब लोग मुझसे यही कहते हैं भाई क्रू से ऑफिसर बनने पे चांस नहीं मिलता, बहुत बहुत मुश्किल है, लोग कंपनियां लेती नहीं है। देखो कहीं ना कहीं मैंने पहले भी बता रखा है कि ये कमी जो है वो अपनी है, ठीक है, मेरे अंदर वो कमी है, मैं भी मानता हूँ। जो कंपनी मुझे लेगी उसको एक थोड़ा सा तो प्रॉब्लम होगा कि मैं पेपर वर्क में इनिशियली अच्छा नहीं रहूँगा, कोई पेट से सीख के आता नहीं है, बट you see एक कैडेट जब काम करता है जहाज पे तो वो पेपर वर्क ज़्यादा करता है ना, तो उसको पेपर वर्क आता है, and when he joins as a officer he already know paper work, ठीक है। बट मैं काफ़ी सारे कैडेट्स को अपने नीचे रगड़ चुका हूँ, no I am very experienced A B, और मैंने काफ़ी कैडेट्स को सिखाया है, समझाया है बहुत कुछ डेक पे, और मैंने काफ़ी ऑफिसर्स को भी हेल्प किया है। ऐसा नहीं है कि मैंने, मैं खुद कहीं से सीख के आया हूँ, एक्सपीरियंस you know. तो एक्सपीरियंस आपके पास अगर है तो आपका अब मेरा एक्सपीरियंस कहाँ है? मेरा एक्सपीरियंस डेक पे है, ठीक है, नॉट लाइक चीपिंग पेंटिंग का एक्सपीरियंस है। मुझे हर एक मशीनरी बहुत अच्छे डिटेल से ऑपरेट करना आता है, ठीक है, बहुत डिटेल से, आई टेल यू, एंड क्या प्रॉब्लम्स होती हैं उसमें वो भी मुझे आता है। तो मेरा स्ट्रॉन्ग पॉइंट डेक है, ठीक है। नेविगेशन भी to some extent is my good strong point you can say. Loading discharging में सब कुछ कर सकता हूँ, बट जहाँ पेपर वर्क की बात आएगी, I have never touched it यार, तो वो थोड़ा प्रॉब्लम होगा और वही चीज़ पे थोड़ा जाके ना मैं स्लो पड़ जाऊँगा, मुझे पता है, और मुझे सीखने में थोड़ा टाइम लगेगा, बट आई अश्योर यू ये चीज़ें इतनी भी रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। जहाज़ पे ना ये बिल आते हैं, पर्चे आते हैं, वही फॉर्म भरने रहते हैं, वही वही एक ही चीज़ें चल रही होती हैं, ठीक है। सो इतना ज़्यादा इसके बारे में सोचना नहीं है, ठीक है। धीरे धीरे सीख ही जाओगे, ठीक है। एक चीज़ में मैं स्ट्रांग हूँ, एक चीज़ में कैडेट स्ट्रांग होता है। कैडेट जब डेक पे उतना स्ट्रांग नहीं होता है, कैसे गधे जैसे बातें कर देते हैं वो वो भी हम सब जानते हैं।
पिछली ठीक है।
कंपनी से मैं पूछूंगा because they gave me chance, तो उनको उनसे मुझे पूछना बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट टाइम मुझे नौकरी नहीं मिल रही थी, काफ़ी दिनों बाद मैं गया था जहाज़ पे, तो इस बार भी मैं उनसे पूछूंगा, अगर वो चांस देते हैं तो ठीक है। Most likely I will be joining as junior officer, ठीक है। जूनियर ऑफिसर क्या होता है? It is like a cadet, but cadet के पास क्या नहीं होती? सीओसी। और आपके पास जूनियर ऑफिसर में जब आप ज्वाइन कर रहे हो as a you know third mate ही रहेगा, आपके पास लाइसेंस है, आपके पास लाइसेंस है, कैडेट के पास लाइसेंस नहीं है। वो आपको any time if captain thinks that you are good, he can promote you after talking to the company, he can promote you on board also. So it's very important that when you join as a junior officer, perform well, ठीक है ना। सौ परसेंट मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दे दिया, ये सोच के किसी को ना ज़्यादा वो फंडा मत मारा करो, ठीक है। हंड्रेड परसेंट से किसी को प्रमोशन नहीं मिलता, you have to give two hundred percent, maybe more than that, है ना। जितनी औकात है उससे ज़्यादा काम करो, उससे ज़्यादा स्मार्टनेस से अपना वो करो, मेहनत नहीं करना है, पत्थर नहीं तोड़ने वहाँ पे, याद रखना, ठीक है। So I mean to say is slack नहीं रहना है वहाँ पे, वहाँ पे अपना काम प्रॉपर करना है। ये प्रॉपर का कोई डेफिनेशन नहीं है, कीप अ प्रॉपर लुकआउट। <laughs> लुकआउट वाले में है ना रूल में, every vessel shall at all times maintain a proper lookout. ये प्रॉपर का क्या डेफिनेशन है, nobody have given it yet. So anyhow, so अभी मेरा प्रोसीजर यही है, कंपनीज में अप्लाई करो, देयर इज नो प्रॉब्लम। फिर से फाइनल वर्डिक्ट मैं बता रहा हूँ कि होता क्या है। क्रू से आप ऑफिसर बनते हो यार, कहीं नहीं होता है तो आजकल एजेंट्स को पैसे दे के भी लोग जाते हैं, और एक बार आप चले गए ना तो आपका क्या हो जाएगा, क्लियर हो गया। मतलब कंपनीज क्या चाहती हैं कि आप जब उनके जहाज पे जाओ तो आप काम कर पाओ, ठीक है। अभी आपने जीपी रेटिंग किया नहीं किया, क्या किया, उसके बाद आप क्रू में ज्वाइन किए, तो अगर आपके पास ऑलरेडी एक्सपीरियंस है तो कोई मायने ही नहीं रखता आपने जीपी रेटिंग किया कि ओपन सीडीसी ले ली, ठीक है ना। क्योंकि आपको पता है उन कंपनियों को कि अरे यार ये इससे बल्क कैरियर पे ऐसे ऐसे ओएस में काम करके आया हुआ है तो मेरी कंपनी में भी कर ही लेगा ना, so that is more important, ठीक है। वैसे ही ऑफिसर में अगर आप छोटी कंपनी में भी काम करके आए हो एज अ ऑफिसर, आपने आ, ये कर लिया नेविगेशन अलोन, मतलब सोलो वॉच कर ली, आपने कार्गो डिस्चार्ज कर लिया, लोड कर लिया, अगर आप छोटी भी कंपनी में हो तो ये सब काम तो किया ही होगा ना, देन कंपनीज को प्रॉब्लम नहीं है, तब वो ले लेती हैं, क्योंकि उनको भी दिखाना होता है बड़ी कंपनी को ना, यार हम हम कोई भी नौसिखिए को नहीं ले रहे हैं, हम एक प्रॉपर बंदे को ले रहे हैं, he have already sailed, he knows his responsibility, and then उनको भी प्रॉब्लम नहीं है। एंड आई होप कि हमको भी ऐसे ही कोई कंपनी लेगी ही। और अभी मार्केट बहुत अच्छा है, बहुत ही अच्छा है, ठीक है। तो ये बात दिमाग से निकाल दो, क्रू वाला फंडा, ठीक है, कोई कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, एक पैसे का प्रॉब्लम नहीं है, मुझसे लिख के ले लो। अब मेरी जॉब तो यार मैं तो ऑनलाइन हुई ना, मेरी जॉब लग गई तो समझ लेना कि सब कुछ है, ठीक है, क्लीन है, मज़े में, बिना डर के एकदम घुस जाओ। ये जहाज पे डराने वाले बहुत मिलते हैं यार, मुझसे बहुत लड़के बच्चे मिलते हैं जो बोलते हैं सर भाई या सर हमको ऐसे लोग मिले, ऐसे चीफ इंजीनियर मिला, बोला ये क्रू से आओगे बहुत मुश्किल है, नहीं मिलता है जॉब, फलाना ढिमकाना, डीमोरलाइज यू नो। अरे ऐसे ऐसे आपका मॉरल ऊपर करने वाले लोग मिलते हैं जहाज पे कि आपको आपको पढ़ना नहीं आता है, आपको वो ज़बरदस्ती भेज देंगे <laughs> उल्टा। तो उनके बारे में भी सोचो, ठीक है। दोनों तरह के लोग हैं, आप किसकी बात सुन रहे हो वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। अपनी बात सुनो, अपने दिल की बात सुनो, चले जाओ। और मैं बहुत जल्दी इंजन वालों के लिए एक वीडियो लेके आने वाला हूँ। ऑलरेडी TELEGRAM चैनल पे जाओ, सारा वहाँ पे स्टफ पड़ा हुआ है, मैं कह रहा हूँ डाउनलोड कर लो, Navik Rudra सर्च करो, वहाँ पे सारा study material free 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 पड़ा हुआ है। मुझसे फिर से मत पूछना। इंजन वालों का, डेक वालों का, जीपी रेटिंग का सब पड़ा हुआ है। कब तक रहेगा मुझे नहीं मालूम, मैं पैसे नहीं लेने वाला बाद में भी <laughs> लेकिन वो अभी खतरे की मतलब ये है कि भाई कब कॉपीराइट ऐसा कुछ लग जाए या मुझ पे प्रेशर आ जाए, मुझे हटाना पड़ जाए, प्लीज़ ले लो वहाँ से, ठीक है। I will not say it again. And I hope ये वीडियो अच्छा बना हो, बिकॉज ये फर्स्ट टाइम मैं ऐसे शूट कर रहा हूँ। And tell me next video किस टॉपिक uh, पे होनी चाहिए थी। और एक काम करो ना यार, अपने सवालों को डाला करो इसमें ना, कमेंट्स में प्रॉपर सवाल एक लिख के कि ये सवाल एड्रेस करिए अपनी नेक्स्ट वीडियो में, and I will compile all those questions and I will just read out some questions and I will directly give you those answers, ठीक है। सो प्लीज़ अगर ये वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो ना तो comment में जाओ, जय हिंद लिखो, और इससे मेरा दिल ना जो है कि ओहो मस्त सातवें आसमान पे पहुंच जाता है। तो फिर मिलते हैं कोई एक नई वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।